तो दोस्तो हम अपनी लाइफ में अपने आपको ही सबसे ज़्यादा इग्नोर करते हैं तो दोस्तो खुद की केर करना सीख जाओ तो दोस्तो इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा हेर स्पा के बारे में तो दोस्तो इसमें सबसे पहले चैप होता है इट इसचार्ट विद लॉंग शेंपू शेशन तो काफी देर मतलब 10 से 15 मेरट अच्छे से शेंपू करते हैं और वो साथी साथ मसाज करते रहते हैं जिससे जो हमारा स्कल होता है ना वो काफी अच्छे से क्लीन हो जाता है और जो बालों में डर्ट होती है वो सब क्लीन हो तरह है स्वेट होता है या ऑली होते हैं तो इन सबसे आग्म बाश्यंप करने से क्लीन हो जाते हैं इस य Maple से करते हैं कंडीशन ल जो के आपके मुक्ड बालों हटे कंडीशनिंग वर्हेंश जोक्त के बाद इसमूधनेंश में इसफ्रस आज座 यह कंडीशनिंग में एपक क्रीम तो यह हमारे जो हेर होते हैं उनको नरिश करता है रिपेर करता है उसमें इस ट्रेंड दालता है और उसको स्मूथ एंड सॉफ्ट बना देता है जिसके लिए हम यह स्पार्ग करवा रहे हैं तो यह में प्रोडक्ट होता है आप लोरियल से लेकि किसी भी कंपनी का आप सकते हैं वह आप्शन होते हैं यह पाके तो वह आपके हैर में एक मास्की तरह अप्लाई कर दिया जाता है अब आता है थर्ड जो सबको पसंद है रिलक्सेशन यह मैंने फेस में करवा रहा है उसकी मैंने एक अलग वीडियो बनाई है टीटैन है और फेश्यल है सबकी करो लेट जाओ सो जाओ एकदम चल मारो तो दोस्तों जब तक हम लोग रिलेक्स कर रहे हैं आप इसके बैनिफिट सुमलो इट रिमोफ इंपरिटी एंड अनलॉंग टी इसकल पोर्स तो जो हमारे हेर फॉल्स होते हैं यह डेमेज होते हैं वह हेर फॉल की इश्यू से बना देते हैं जिससे वह थोड़े बाउंसी से हो जाते हैं अलग से शाइन आजाती है तो दोस्तों जब हमारा हेर इस पाक्रीम ड्राय हो जाती है तब आता है हमारा फॉर्थ चैप जो की है रिलक्सिंग इस्टीम ट्रीटमेंट मतलब उसमें क्या गरते हैं एक श्टीमर म और अलाओ करता है नुटीशन को एब्जूब करने में फास्टर इनार इसकल तो इससे जिद्धे भी उस क्रीम में नुटीशन होते हैं वह हमारा स्कल एब्सॉफ कर लेता है और यह तरह से फाइनल टेच होता है इस हमारे ट्रीटमेंट का तो दोस्तों फाइनल टेश्ड के बाद अब last step आजाता है washing the hairs जो हमारे hair में अभी spa लगाया था उसको अच्छी से clean कर देते हैं और टावल से आखती में पोच देते हैं और dry करके आपके बाल सेट करके दिया जाता है hope आपको वीडियो पसंद आई हो आपको वीडियो यूसफुल लगी हो अगर यूसफुल लगी हो तो लाइक ठोको अगर कुछ कमेंट में कहना चाते हैं तो बिंदास बोलो तो दोस्तो सेल्फ केर की सीरीज में मैं ऐसे ही नए नए एपिसोर्ट लाता रहूंगा कुछ ना कुछ इनोवेटिव बनाता रहूंगा आप कमेंट में बताइए आपको इसमें क्या वीडियो चाहिए देखो यार सेल्फ केर में अपनी केर आपको खुदी करनी है कोई देखा यार काफी लोग इंगनोर कर देते हैं तो मेरे दुमाग में आया इसकी वीडियो बनानी चाहिए और आप लोग को इसके बारे में बताना चाहिए चलो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ नए एपिसोर्ट के साथ फिर मिलते हैं